अस्सलाम वालेकुम। <clears throat> मैट्रिक क्लास स्टूडेंट्स, मैं आज आप लोगों को जो एक्सरसाइज है वॉइस ऑफ गॉड की बता चुका हूँ, वाइस कैलिफ की बता चुका हूँ। चैप्टर नंबर थ्री जो है प्रोफेशंस, इसकी मैं आप लोगों को एक्सरसाइज, इसके क्वेश्चन आंसर, इसके क्वेश्चन आंसर MCQs या Blanks, उसके अलावा इसके ईडियम्स जो हैं, इसके ईडियम्स ये जो हैं, ये ईडियम्स आते हैं बोर्ड के पेपर में, ये मैं आप लोगों को सॉल्व करके दिखाऊंगा और शॉर्ट नोट्स भी सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। ये आ जाएं, शुरू करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर से, ठीक है। अच्छा, चैप्टर नंबर फोर है, सॉरी थ्री है। चैप्टर नंबर थ्री का नाम है सॉरी प्रोफेशंस। ये क्वेश्चन आंसर्स हैं इसके। What does Akhund mean, ये क्वेश्चन जो है 2011 में भी आया है, 2010 में भी आया है। Akhund is a Sindhi word for teacher. It comes from a Persian word khandan which means to read. ठीक है ना। आखून की क्या मीनिंग है? आखून एक सिंधी वर्ड है जिसकी मीनिंग है टीचर। ये मज़ीद पर्शियन लैंग्वेज से लिया गया है, खंदन से, जिसकी मीनिंग है पढ़ाई करना या पढ़ना, ठीक है। आज आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। How does our teacher fulfil God's command, ये 2016 में भी आया है, 2010 में भी आया है, ठीक है। A teacher fulfills God's command by reading his laws be written on the hearts of men in the sacred writings and enshrined in the work of a creation. एक टीचर खुदा के कमांड पढ़ सकता है, लॉज पढ़ सकता है, जो उसके कवानीन लोगों के दिलों में लिखे होते हैं या मजहबी बुक्स सेक्रेड राइटिंग्स में या क्रिएशन नेचर में होते हैं। नेचर में, मजहबी किताबों में, लोगों के दिलों में खुदा के कवानीन है। एक टीचर ही उन सबको पढ़ सकता है। आ जाए question number three, what are the qualities of a good teacher या ऑफ अ टीचर। ये 2011 में क्वेश्चन आया है। आ, ये एक्सरसाइज के क्वेश्चंस मैं सॉल्व करवा रहा हूँ, फिर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक दो रहता है वो मैं सॉल्व करवाऊंगा। ये क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ मैं सारे, ठीक है। एक्सरसाइज पेज नंबर नाइन पे जो है, A teacher must have the following qualities. He or she loves and appreciates the profession. He loves and respects the students and all humans. He or she has the thirst for knowledge. उसको प्यास होती है नॉलेज की। Before teaching others to read, he or she must know how to read. He or she not only strives to know what is the true, good and beautiful, but also seeks to incorporate these in the life. ठीक है, वो ये नहीं जानता, मतलब कोशिश करता कि गुड, ट्रुथ, अच्छाई और खूबसूरती क्या है, लेकिन लोगों के दिलों में ये मुंतकिल करने की भी कोशिश करता है सब चीज़ें, ख़ुद में भी और बाकी लोगों में भी जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके इसमें भी, ठीक है। आ जाए number four, why is fish important for us. ये 2012 में भी आया है, 2011 भी आया है। Fish is important for us because it is an important source of our food and it is an occupation in flourishing trade of our fisherman fellow beings. ठीक है, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट सोर्स है क्योंकि हमारे खाने का ज़रिया है और ट्रेड भी है, एक फ्लोरिशिंग ट्रेड भी है फिशरमैन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए, दिस वन, ओके। अच्छा, next question number 6, what are the different modes of fishing? There are two different modes of fishing, inland और फ्रेश वाटर, सी और मेराइन फिशिंग। ठीक है, ये दो मोड्स होते हैं, ये किसी भी ईयर्स में नहीं आया। ठीक है, अच्छा, वाई डू पीपल, लेकिन एक्सरसाइज में मौजूद है इसलिए हम सॉल्व कर रहे हैं। Next, why do people like fresh water fish? People fresh water fish को सॉरी क्यों पसंद करते हैं? ये 2012 में भी आया है, 2011 में भी आया है। Fresh water fish are caught from rivers, streams, canals, lakes and ponds. Ponds, ठीक है, P O N D S. The people like fresh water fish because it can easily be caught with the nets of various sizes and it is small but tastier. ठीक है ना, आसान है ये फ्रेश वाटर फिश जो है, ताज़ा फिश जो है ये, अ, फ्रेश वाटर से ही की जाती है, लेक से, स्ट्रीम से, पॉन्ड से या कैनल से। और पीपल उसको क्यों करते हैं फ्रेश वाटर फिश को पसंद? क्योंकि आसानी से पकड़ी भी जा सकती है और छोटी है लेकिन बहुत टेस्टी होती है खाने के लिए। Question number 7, what is marine fishing done in Pakistan? Marine fishing is done in Pakistan in the Arabian Sea along the coast. Pakistan में अरेबियन सी में मेरीन फिशिंग की जाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 किसी में भी नहीं आया 10 ईयर्स में। What are the dangers of marine fishing? Rough weather and storms of the sea are the two deadly dangers of marine fishing. जब मेरीन फिशिंग हम समंदर, मेरीन फिशिंग मीन समंदर की फिशिंग जो होती है, रफ वेदर और स्टॉर्म जो है सी का ये। From where fresh water fish are caught and how is it done, ये 2017 में आया है। ये आप लोगों की एक्सरसाइज, इस बुक वाली एक्सरसाइज में मौजूद नहीं होगा, ये 2017 में आया है इसलिए मैंने किया है। Fresh water is fish is fresh water fish are caught from rivers, streams, canals, lakes and ponds. ठीक है, it is done with nets of various sizes. ठीक है, ये 2017 में आया है, एक्सरसाइज में मौजूद नहीं है। 8 क्वेश्चन है एक्सरसाइज में, ये नाइन्थ क्वेश्चन है, ये मैंने खुद किया है ताकि क्योंकि एक्स टू थाउजेंड टेन ईयर्स में आया है। आ जाए MCQs/Blanks की तरफ आ जाए। अच्छा, इसके खुद बना दीजिएगा, मैं ब्लैंक्स मैंने लिखे हैं, आप लोग MCQs खुद बना दीजिएगा। One Sindhi word for teacher is आखूंद। एक आखूंद सही है, आप दूसरे नाम खुद लिखेंगे, एमसी ऑप्शन में ए बी सी डी बनाएंगे। आखूंद comes from a dash word खंदन, Persian word, खंदन से लिया गया है जो पर्शियन वर्ड है। खंदन मीन्स डैश टू रीड, खंदन मत का मतलब है पढ़ना, इसका, अ, ब्लैंक में टू रीड आएगा। The first word of the revelation वही इज टू रीड या रीड, ठीक है। पहली पहला वही जो वही का जो अल्फाज था वो इकरा, पढ़। Dash is the best expression of a teachers teacher's status and dignity. आखूंद, आखूंद बेहतरीन एक्सप्रेशन है टीचर की स्टेटस और डिग्निटी बताने के लिए। People in the dash is dash is high regard for teachers. East, people in the east जो है, ईस्टर्न पीपल जो है टीचर को बहुत इज्जत देते हैं। Dash reads God's commands written on the hearts of man in the holy books and in the nature. जो खुदा के कमांड्स होते हैं होली बुक में लिखे जाते हैं, लोगों के दिलों में लिखे जाते हैं, कुदरत में लिखे हैं, कौन पढ़ता है? टीचर ही पढ़ सकता है। A best teacher is he who always remain dash. एक अच्छा टीचर वो होता है जो हमेशा स्टूडेंट रहता है। Student is correct. A good teacher deeply drink from the sources of dash dash and dash, truth, beauty and goodness. Teacher जो होता है वो डीपली ड्रिंक मतलब गहरी कोशिश करता है इन तीन तीनों चीज़ों को समझने की, ठीक है। About dash of our earth is covered with water. हमारा कितना हिस्सा ज़मीन का पानी से कवर है? थ्री फोर्थ, तीन हिस्से पानी है, एक हिस्सा ज़मीन है, खुश्की है। There are dash modes of fishing, two modes of fishing, ऐसा ब्लैंक में टू आएगा। डैश आर कॉट, या इसके MCQs बना सकते हैं आप, one two three A one B two C three D four, तो टू बी जो करेक्ट होगा। Dash are caught from rivers, storms, streams, canals, lakes and ponds. Fresh water fish जो ताज़ा मछली होती है इनसे काट की जाती है, पकड़ी जाती है। Dash are small but tastier, fresh water fish. Dash is fishing is done in the Arabian Sea along the coast, marine fish sea, marine fishing और सी फिशिंग दोनों सेम है। A fisheries training institute and fisheries technological laboratory have been established in dash Karachi. ठीक है, ये MCQs आप बना सकते हैं। अब आ जाएं, आप लोगों को मैं एम्स Blanks दिखा रहा हूँ, ठीक है, idiom sorry. To back out something of something का मतलब है to withdraw from an agreement, ठीक है ना, किसी भी चीज़ से ड्रा करना मतलब विदड्रा, कोई एग्रीमेंट करें उससे मुकर जाना फिर आप लोग। Once you have made an agreement you should not try to back out of it. एक मरतबा कोई भी एग्रीमेंट कर दो फिर उसको छोड़ दो नहीं, मुकरो नहीं उससे। To beat about the bush, to beat about the bush का मतलब है असली बात पे, मतलब इधर उधर की बातें करने वाला। कोई भी हम डिस्कस करते हैं ना, इधर उधर की बातें करते हैं, टू दी पॉइंट बात नहीं करते, तो इसको बोलते हैं to beat about the bush. To go around the topic in order to avoid the point. If you have got bad news don't beat about the bush. अगर आपको ख़राब खबर मिली है तो इधर उधर की बातें नहीं करें, come straight to the point, सीधी बात करें कि कौन सी ख़राब सी चीज़ है, ठीक है। Number three, to have a bone pick with someone, to have a grievance about something, मतलब to have a bone, bone का मतलब होता है ग्रीवेंस, दुख।
कोई किसी के से आपका मतलब to have a bone with someone, मतलब किसी से आपकी दुख होना, किसी से आपका झगड़ा होना, किसी से आपका मतलब नापसंदगी की, मतलब जैसे कि झगड़ा होता है वगैरह वगैरह। He has a bone to pick with you, इसका इसके साथ झगड़ा है। टू ब्रेक द आइस, बर्फ़ को तोड़ना। ब्रेक द आइस का मतलब खामोशी तोड़ना। आइस को तोड़ते हैं तो आइस की, बर्फ़ की आवाज़ निकलती है, तो उसको बोलते हैं to break the ice. To overcome shyness and put people at with ease. देखें, बोथ पर्सनस केप्ट क्वाइट, दोनों खामोश थे। Each waiting for the others to break the ice, हर कोई दूसरे का इंतज़ार कर रहा था कि खामोशी कैसे तोड़ी जाए। ठीक है, ये ईडियम्स थे, चार ईडियम्स हैं, एक्सरसाइज में मौजूद हैं और ये ईडियम्स टेन इयर्स में आते हैं, ठीक है ना, बोर्ड के पेपर में आते हैं। ये देखें ईडियम्स हैं पेज नंबर पे इलेवन पे। मेरी ईडियम पे अलग वीडियो भी है, वो आप देखेंगे, दो वीडियोस हैं तो आप लोगों के पूरे मैट्रिक के ईडियम्स आसानी से समझ में आ जाएंगे आप लोगों को। ये है short notes. Teaching, teaching is one of the best professions in the world. It is the profession of the prophets. Our holy prophet is the best teacher of the world. हमने आवर होली प्रॉफिट को इस क्यों लगाया है बेटा? बेटा हम हम हाजिर नाजिर समझते हैं रसूल को इस वजह से, पैगंबर की बात हो रही है इस वजह से। One Sindhi word for teacher is Akhund. It comes from a Persian word Khandan, which means to read. God writes the laws on human hearts, sacred writings and enshrined in the work of the creation, and the teacher is the one who reads the these God's laws. So a teacher must strive to be able for such a high position. He has a great respect in the society. He should appreciate and love the profession. He must prefer the welfare and progress of the students. He must have thirst for knowledge. Before teaching others, he must know how to re-, uh, teach. मतलब दूसरों को पढ़ाने से पहले खुद जाने के पढ़ाई कैसे की जाती है। We should strive not only to know what is truth, beauty and good, but also incorporate these in the life. ये सिर्फ ना जाने कि भाई ट्रुथ क्या है, सच्चाई क्या है, खूबसूरती क्या है और अच्छाई क्या है, लेकिन इनको अपनी ज़िंदगी में भी मुंतकिल कर दे, दूसरों तक भी पहुंचाए। Simply a teacher must respect his high position. Simply एक टीचर को अपनी जो हाई पोजीशन है उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए, उसका जो रुतबा है, रेस्पेक्ट है, उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए। ये शॉर्ट नोट है। शॉर्ट नोट हंड्रेड वर्ड से ज़्यादा ना हो और एक ही पैराग्राफ में दो तो बेहतर है। शॉर्ट नोट दो पैराग्राफ नहीं बनाओ शॉर्ट नोट के, ठीक है। यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ भी ख़त्म हो रहा है, ठीक है। मैंने इसकी मीनिंग आप लोगों को नहीं बताई, आप लोग समझ सकते हैं ख़ुद, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्ट नोट है इसका फिशिंग, ठीक है, फिशिंग।